prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुम्ब्रा में एक महिला पत्रकार ने पत्रकार रफीक कामदार पर Sexual Assault का केस mumbra police station में दर्ज करवाया है। महिला पत्रकार ने पत्रकार रफीक कामदार पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उनके चैनल में काम करने के दौरान भी गलत हरकतों का आरोप लगाया है। हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी महिला पत्रकार ने पत्रकार रफीक कामदार पर आरोप लगाया है कि इन्होंने डराया धमकाया है और गलत तरीके से उसके साथ पेश आए हैं, जिसकी शिकायत mumbra police station में महिला पत्रकार ने दर्ज करवाई है और पुलिस ने रफीक कामदार पर आईपीसी की धारा 354, 506 के तहत मामला दर्ज कर लिया है। मगर आज इस महिला पत्रकार पर हमला हुआ है, ऐसी जानकारी इस महिला पत्रकार ने दी है और इसकी शिकायत भी mumbra police station में दर्ज करवाई है। महिला पत्रकार ने बताया कि मुम्ब्रा बाईपास पे वो अपने पति के साथ जा रही थी, खड़ी मशीन रोड होते हुए और बाईपास पर पहुंचते ही दो युवकों ने इनके साथ मारपीट की और कहा कि रफीक कामदार के खिलाफ जो FIR दर्ज करवाई है उसे वापस ले ले। डराया धमकाया और इनके साथ मारपीट भी की है। इस पूरे मामले में हमने पत्रकार रफीक कामदार से भी संपर्क किया कि वो भी अपना पक्ष रख सके, लेकिन वो किसी काम में बिजी थे। उन्होंने कहा कि मैं अपना पक्ष बाद में रख दूंगा। बहरहाल जब वो अपना पक्ष हमें देंगे तो हम आपको इस खबर के दूसरे भाग में सुनाएंगे कि रफीक कामदार ने इस पूरे घटना पर अपना पक्ष क्या रखा है। बहरहाल इस पूरी घटना पर महिला पत्रकार ने क्या कुछ आरोप लगाए हैं वो सुनिए।
28 नवंबर को मैं बॉम्बे कॉलोनी में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आई थी। वहाँ पे सब मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारे जो पत्रकार थे वो आगे थे, मैं थोड़ी लेट होने के वजह से मैं पीछे खड़ी थी। मेरे पीछे एक रफीक कामदार आया और मेरे साथ गंदी हरकत किया है जो मैं आपको नहीं बता सकती हूँ। इस FIR में मैंने सब उसमें बयान करी हूँ। तो उसने गंदी हरकत किया तो मैंने मेरे हस्बैंड को खींच के निकाली बाहर। मैं बोली रफीक कामदार ने इस तरीके से मेरे साथ गंदी हरकत किया, यहाँ से चलो। तो मेरे शौहर जाके उसको मारने जा रहे थे, तो बोली मारने से कोई बात नहीं बनेगी, वो तुम्हारे ऊपर ही इल्ज़ाम लगाएगा झूठा, इससे बेहतर सबसे पहले तुम पुलिस स्टेशन चलो और मुझके ऊपर FIR दर्ज करो। क्योंकि इससे पहले भी रफीक कामदार ने मुझे बहुत ही मेंटली टॉर्चर किया था। उसने अपने घर में मुझे आधा घंटा लेक्चर दिया था ये कि तू तेरे हस्बैंड को छोड़ और मेरे साथ रह, मैं तेरे साथ निकाह करूँगा। लेकिन उसके बाद मेरे हस्बैंड को आधे घंटे के लिए बाहर भेज दिया उसने और मुझसे ये बोला कि मेरे पास ऐसी ऐसी वीडियो है जो मैं वायरल कर दूंगा और तेरे को बदनाम कर दूंगा, इससे बेहतर तू मेरे साथ रह। मैंने इनकार कर दी, उस वजह से वो अभी तक मेरे पीछे लगा हुआ है। इसीलिए मैंने आज हिम्मत करके अपनी इज्जत को अपने इसमें हाथ में ले ली, मिली हुसैन अब मैं करूंगी इस पे FIR, क्योंकि पहले भी उसने मेरे साथ हरकत किया, मुझे खामोश रखे आपने, लेकिन अब मैं इस पे आवाज़ उठाऊंगी, भले इसमें मेरी इज्जत जाए, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता। जब वो मेरी वीडियो वायरल कर रहा है, मुझे धमकी दे रहा है, मुझे ब्लैकमेल कर रहा है, तो अब मैं FIR करूंगा। तो ये मैंने अभी उनके ऊपर FIR दर्ज करी हूँ।
ये FIR है कि NC है, क्या है?
नहीं, अभी फ़िलहाल मैं आज तो मैंने NC करी हूँ, इससे पहले मैंने FIR दर्ज करी थी।
तो आज कोई घटना घटी तुम्हारे साथ, क्या हुआ?
आज फिर उसने मेरे साथ घटना किया है कि मैं एक न्यूज़ कवरेज के लिए जा रही थी, तो मैं बाईपास से जाने के बजाय मैं मुम्ब्रा में थी, इसलिए मैं ना शॉर्टकट खड़ी मशीन के रास्ते से जा रही थी। तो वो जो भोगदा है वहाँ पे मुझे दो चरसी लोग मिले और सीधा मेरे आंग पे आए और उसके हाथ में ब्लेड भी थे दो जनों के। उन लोगों ने बोले जो रफीक कामदार पे तुमने जो FIR दर्ज करे वो अपना केस पीछे लो, वरना तुम्हें यहीं जान से मार दिया जाएगा। तो इस वजह से मेरे साथ हाथापाई की है उन लोगों ने, मुझे धमकी दी है कि मैं अपना केस वापस ले लूँ।
आप उस वक्त आपके साथ कौन था?
मेरे हस्बैंड थे, उनके भी आप देख सकते हैं किस तरीके से
अच्छा, तो क्या हुआ उस वक्त, क्या हुआ था हुसैन भाई जब आप साथ में थे, क्या हुआ? आज की घटना क्या है?
देखिए, क्या अभी कल हमने रफीक कामदार के खिलाफ एक केस दर्ज करवाया है मॉलेटेशन का, ठीक है। मॉलेटेशन का केस दर्ज करवाने के बाद कल हम वापस अपने घर चले गए। आज सुबह हमको एक कॉल आया कि फला जगह पे एक रिपोर्ट करनी है, मतलब वो लेना है हमको। तो उसके बाद में एक मिनट, हमको एक कवरेज के लिए बुलाया गया।
न्यूज़।
हम वहाँ पर जा रहे थे, खड़ी मशीन रोड से हम चढ़े, मुम्ब्रा में थे, खड़ी मशीन रोड से हम चढ़े, भोपदे के पास में दो लोगों ने हमको रोक लिया। उन्होंने जो दो लोग थे हम उनको पहचानते नहीं है, पर उन्होंने एकदम क्लियर प्रोनाउंस किया, एकदम क्लियर बोला कि रफीक कामदार के खिलाफ तुम लोगों ने ही एक केस दायर किया है, तुम लोग अपना केस वापस लो, नहीं तो तुमको हम लोग यहाँ जान से मार देंगे। फटाक से हमने उसी टाइम पे हमने mumbra police station में ड्यूटी हाउस पे कॉल किया। उन्होंने बोला कि आप पुलिस स्टेशन में आओ, हम तुम्हारी तकरार लेते हैं। उसके बाद हमने सुल्तान रिजवी सर करके हैं, उनको हमने वहीं से कॉल किया, कि सर हमारे साथ ऐसी ऐसी हरकत हो गई।
फोन आया था,
और भी मुम्ब्रा के दो चार पत्रकार हैं, उनको हमने कॉल करके बताया कि हमारे साथ ऐसी हरकत हुई। सारे लोगों ने हमको ये बोला कि आप लोग पहले पुलिस स्टेशन जाओ, कंप्लेंट दर्ज करवाओ और उसके बाद में जो भी आगे कार्रवाई होगी हम आप लोगों को हम देखेंगे। तो हमारी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है, सारे मीडिया लोग के लोगों से, कि इस मामले को ज़्यादा से ज़्यादा तरीके से आप अपने तरीके से इसको आगे लेकर जाएं और हमारे साथ में जो नाइंसाफ़ी हुई है, जो गलत हुआ है, उसके लिए आप हमारी आवाज़ बने।
पहले जब एक बार झगड़ा हुआ था तो मैटर चल रहा था किसी और का, तभी भी रफीक कामदार ने मुझे पीछे बैक साइड से पकड़ा था।
तो मैं जब पलट के देखी रफीक कामदार है, मैं दौड़ के अपने शौहर के पास गई थी। दूसरी बार जब मैं prahar चैनल पे जाने वाली थी तो मुझे तभी भी उसने धमकी दिया था कि तू नहीं जाएगी, अगर तू जाएगी तो मेरे से बुरा नहीं होगा कोई भी, तेरे शौहर को जाने दे, तू मेरी रिपोर्टर है, मेरे साथ ही रहेगी। कितनी देर तक उसने मुझे मेंटली हरेसमेंट किया, मैं काफ़ी देर तक रोई। उसके बाद मेरे शौहर बोले बस अब और बर्दाश्त नहीं होता, मेरी वाइफ को तुम क्यों इतना रुला रहे हो? बोले तुम्हारी वाइफ नहीं हो, मेरी वाइफ है। और अब तक उसने हर जगह यही बोला था कि ये मेरी वाइफ है, पूरे मुम्ब्रा में।
तो किस बात पर वो कह रहे थे, उनके पास क्या ठोस सबूत था जो तुमको जो है अपनी पत्नी बता रहे थे, वाइफ बता रहे थे?
यही मुझे नहीं पता है, लेकिन हाँ, जब वो तड़ी पार हुआ था तो उसका चैनल मैं चला रही थी और उसने Hindustani reporter मैं चला रही थी।
क्या नाम है?
तो जब वो तड़ी पार होके वापस आया तो उसने सब जगह ये अफवाह फैला दिया, खुद होके उसने नूरानी होटल पे खड़े रह के ये बोला कि सबिया जो है मेरी वाइफ है, वो ग्राउंड पे बजाती है और मैं स्टूडियो में बैठ के बजाता हूँ। इस वजह से मैंने वो चैनल छोड़ के prahar में आके ये साबित करने की कोशिश करी, पब्लिक को ये कमेंट देना चाहती थी कि मैं सबिया हुसैन शेख हूँ, ना कि रफीक कामदार की वाइफ हूँ। अब तक तो है ना रफीक कामदार को अरेस्ट नहीं किया गया है। सीधा उन्होंने कहा कि यह जो FIR तुम पे दर्ज किए हैं तुमने और जो NC लिखा है, उसके बाद हम लोग इसको अरेस्ट करेंगे या कोई भी जो भी कार्रवाई है वो हम करेंगे। कल शायद रफीक कामदार कोर्ट में पेश होगा, तब मैं भी वहाँ जाके कोर्ट में पेशकश करूँगी और बताऊँगी जज को कि मेरे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है।